कि हार जहीं दोस्तों मैं कंलेश आप सभी का शिक्रश्य ओशन परिवार में हार्तिक स्वागत करता हो दोस्तों आज का जो हमारा टौपिक तक चर्चा करेंगे कि यहाँ कानुन की इस प्रकार के प्रावधान लेकर भारत में आया है शेरोगेसी काफी समय से चर्चा में है तो होती क्या है इसके बारे में जो हमारे जो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर कर ना भूले है दोस्तों बारे ऽिवश्य आज इसी तकनिक है जिसके माध्यम से नी संतान जो माता-पिता होते हैं, वह संतान की प्राप्ति करते हैं, कि इस प्रकार से या प्रोसेस क्या है या एक medical terms है यान यह medical language में हम बात करेंगे आगे जाके यह पूरी medical process है तो जो नी संतान मातापिता होते हैं उनके लिए जो स्चेरोगेसी एक वरदान के रूप में साबित होती है लेकिन इसका व्यवसाई करण भी काफी होने लगा है इसलिए सरकार इसके उपर बिल लेकर आ रही है दोस्तों इसकी process क्या होती है वहाँ मैं आपको एक medical terms जो है उसके हिसाब से मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों जो माता पिता होते हैं जिनको संतान की इच्छा है कि अगर उनको किसी प्रकार से जो किसी medical problem की वज़से अगर उनको संतान नहीं हो पा रही है तो वो सेरोगेसी का उप्योग करते हैं यानि सेरोगेसी विवस्था का उप्योग कर संतान की प्राप्ति करते हैं इसमें क्या होता है कि जो माता-पिता होते हैं उनके अंडानों और शुक्रानों को उनको अंडानों और शुक्रानों को जिसी अन्य महिला इसे अन्य महिला के गरवाश्य में प्रत्या रोपित किया जाता है और उसके पस्चाथ जो नो महिने के पस्चाथ संतान की प्राप्ति होती है जो अन्य महिला होती है उसको कहा जाता है इस लेंग्वेज में अगर हम बात करें तो वो होता है सेरोगेट मदर जो serogate मदल होती है उसके गरभाशन में प्रवेश कराया जाता है और 9 महीने पस्चाथ वो बच्चे की प्राप्ति होती है दोस्तों यहाँ जो तकनीक है यहाँ हमने सुना आपने कभी नाम सुना होगा टेस्ट्यूब बेबी उस प्रकार की तकनीक होती है लेकिन वो एक क्रत्रीम होती है उसमें एक ट्यूब एक परक नली होती है जिसमें अंडाणों और शुक्राणों के माध्यम से बच्ची की प्राप्ति होती है जो कि एक क्रत्रीम तकनीक होती है और यहाँ जो तकनीक है यह यहाँ पूर्णा तहां जो प्राक्रतिक है जो नेचुरल है उस प्राकार की होती। क्योंगि इस गरभाशह में उसको जो ईच्मोस्पियर बच्चे को वहाँ-वहां मिलता है। यानि परसे दोलोट की ह्तोर से नौिशक्त कर्वात मिलता है। यह विदेश से भारत आईए और यहाँ चलन में तब या फी चर्चा में तब आती ही जब हमारे जो बोली और सितारे इस प्रकार की तकनिक का उप्योग करते हैं दोस्तों इसमें प्रोब्लम तब आने लगी जब विदेशी लोग जो विदेशी मातापिताब भारत में आते हैं और इस प्रकार की तकनिक उप्योग कर किसी महिला के द्वारा संतान उत्पति लेकर उसको पेसे देका और अगर संतान किसी प्रकार से विक्रती होती है किसी प प्रकार से व्यापार के रूप में इसको ले कर आ गए है कि जो ने प्रकार होते हैं अगर कोई महिला है जिसको पेसे क्या अवस्रखता है और इस प्रकार के संधान की उत्वतिष हो तो इस प्रकार से इसका रूप्योग हो रहा और इसका व्यवसाही circumstance करण बढ़ रहा है जब भारत में इस प्राकार के व्यवसाइग करण की बाह Spread is तो भारत की संसत में एक बिल पेश किया गया जो सेरोगेट से संबंदी थे वो इस बिल को पेश करते से हैं हमारे देश के जो स्वाज समंत्री है डोक्टर हर्षोरधन जी हर्षोरधन जी ने यह कहा कि वर्तमान में भारत में करिब 2000 जो है गेर कानूनी क्लीनिक और करीब 3000 से अधिक विदेशी संताने उत्पन्न होई और वा विदेश में चालेगी इसका जो दूरूपियोग इस प्रकार से देखा जा सकता है कि करीब 2000 से अधिक तो गेर कानूनी क्लीनिक है भारत में और 3000 से अधिक विदेशी संताने उत्पन्न आवशक्ता दी इस बील के प्रावधान क्या-क्या है वह हम वीडियो के अंतर दर्सकास करेंगे यदि आपको यहां तक सेरोगेसी समझ में आ रहा है या नहीं भी आ रहा है तो प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम इसको आगे भी इसको अच्छे से समझ सकें तो सेरोगेसी क एसी तकनिक है जिसके माध्यम से नी संतान, मातापीता, संतान की प्राप्ति करते हैं उसमें मातापीता के अंडाणों और शुक्राणों को किसी अन्य महिला के गरभाशे में प्रवेश कराये जाता है और उसके पच्छा संतान की उत्पत्ति होती है, संतान की प्राप्ति ह होती है यह होती है सेरोगेसी अब जो बिल आया है भारत में उसके बारे में हम बात करते हैं जो सेरोगेसी बिल आया है उसमें क्या प्रावधन किया गए तो वह है कि एक तो नेशनल नेशनल सेरोगेसी बोर्ड का गठन किया जाएगा नेशनल सेरोगेसी बोर्ड का गठन किया जाएगा और इसी के तर्जपर राज्य में भी सेरोगेसी बोर्ड का गठन किया जाएगा यानि एक बोर्ड का गठन किया जाएगा जिसमें कुछ अधिकारी होंगे जो इस प्रका बील इसका वर्ष है 2019 तो इस बील के आने के बस साथ यह होगा कि जो भी माता-पिता इस प्रेकार से संतान चाहते हैं उनको एक कानूनी कारवाई से गुजड़ना पड़ेगा जिसमें जो शूल कहें जो माता-पिता जो अन्य महिला हैं जिसको सेरोगेट मदर कहते हैं उनको पर बायूडाटा और उनकी जो पूरी प्रोसेस है क्लीनिक के द्वारा एक क्लीनिक के अंदर गत होगा जो कि एक नेशनल सेरोगेसी बोर्ड या राज जी के अंतर बात करें तो राज जी का सेरोगेसी बोर्ड के अधिन आएगा और वहां अधिकारी इस पर नजर और यहां जो सुविधा है इस तकनिक का लाब फोन उठा सकता है जिनकी शादी पांच वर्ट से अधिक की उम्रत तक जिनकी शादी हो चुकी यानि जिनके शादी हुए पांच साल या उससे अधिक हो चुके हैं तो वहां इस सुविधा का लाब ले सकते हैं और उनकी जो पीटा नहीं बन सकते हैं उसके पश्चाती इस सुविधा का उप्योग किया जाएगा अगर किसी प्रकार से इस सुविधा या इस बिल का उलंगन होता इस नीम का उलंगन तो सजा का प्रावधान क्या है तो इसमें करीब 10 वर्ष की सजा 10 वर्ष की सजा और 10 लाग रुपए का जुर्माना इसमें सम्मिली थे और अगर किसी क्लीनिक के माध्यम से हो रहा है तो इस क्लीनिक का लाइसेंस और डॉक्टर का जो लाइसेंस है वह भी रद्धि किया से डिसेबल होती तो संतान को छोड़ के चले जाते हैं लेकिन इस बील में यह होगा कि संपुर्ण लिखित प्रावधान होंगे और अगर संतान किसी प्रकार से विक्रत होती है तो भी उस संतान की जिम्मेदारी उन्हीं माता-पिता की होगी जो इस सुविधा का लाब ले र सेरोगेसी है अब भारत में लीगल होगी और लीगली प्रावधान से ही गुजरना पड़ेगा पहले भी यह लीगल थी लेकिन इसका दुरूपयोग बढ़ रहा था तो इसको दूरूपयोग कम करने के लिए सेरोगेसी विल 2019 लाया गया दोस्तों इस संबंदित आप सभी क अगर यह समझ में आता है तो अच्छी बात है अगर नहीं आया है तो प्लीस कमेंट बोक्स में जरूर लिखे ताकि हम इसको अगले वीडियो में आकर आपको नहीं आया तो एक और वीडियो देखकर हम इसको समझा सकते हैं कुछ ऐसी बाते इसमें हैं ऐसे टानुम से जो तो नहीं समझ में आये तो please comment ज़रूर करें आप हमारी शिक्षावशन चैनल को like करें subscribe करें और वीडियो को share करना ना भूले अगर यह जानकरी आपको पसंद आती है तो share ज़रूर करें तब तक मिलेंगे नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद